नमर श्कार दोस्तों मैं आप सभी का एक बार फिर स्वाथ करता हूँ उमने यूटूब चैनल क्रेजी गयान पर तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से बहले सबसे बहले मैं आप सभी को कहना चाहूँगा कि इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को जिस अप्लिकेशन के बार बताने वाला हूँ इस अप्लिकेशन को आप सभी अपने फोन में डाउनलोड करके जरूर से रखेगा च अगर मांन के चलिए आपका फोन कहीं पर गुम जाता है तो आपके फोन में जो भी डेटा है या फिर जो भी सारी चीजें है वो तो चोर डिलिट कर देगा अगर आप चाहते हैं कि आपका फोन चोरी हो जाए और चोरी होने के बाद आप सभी को उसकी location पता चल जाए चोर की फोटो भी आप सभी को पता चल जाए और आपको ये भी पता चल जाए कि आपका जो फोन है इस टम कहां पर है तो ये application आप सभी की काफी ज़्यादा मदद करने वाला है यानि आप सभी का phone अगर चोरी हो जाता है तो आप सभी को इसकी location जो है वो आप सभी को पहले से पता चल जाएगी तो अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी application है कैसी application को आप download करेंगे और download करने के बाद इस application में क्या सब setting करनी है ताकि जब भी आपका phone चोरी हो जाए वैसे मैं नहीं चाहूँगा कि आपका phone चोरी हो जाए कौन चाहेगा भई कि मेरा phone चोरी हो जाए लेकिन गलती से कभी मारा phone गुम हो जाता या फिर चोरी हो जाता है अचकल चोर भी smart हो गए तो अगर आपका phone चोरी हो जाएगा तो उसकी location और photo भी आप सभी को मिल जाएगी तो अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी application है कैसे setting को गएरा करेंगे तो चलिए अप करते हैं वड़को start दोस्तो वीडियो स्टार्ट कने से बेशे सबसे बहले अगर आपने शोड़को like नहीं किया तो वीडियो को एक like जरू से कर दीजेगा साथ ही मैं आप हमारे चैनल को subscribe करके इस वीडियो को आप अपने दोस्तों शेर विजरुशक कर दीजेगा और आप सभी को comment करके ये भी बताना है कि ये जो application है ये जो setting आप सभी को कैसी लगी और आप सभी के कितने काम की ये application है तो चली अब मैं आपको बता देता हूँ ये कौन सी application है जिसकी मदद से अगर आपका phone जो है कहीं चोरी हो जाता है फिर गुम हो जाता है तो किस तरीके से आप अपने phone का पता लगा सकते हैं आप अपने phone की location का पता लगा सकते हैं साथ ही मैं जिसने भी आपके phone को चोरी किया है उसकी photo को कैसे आप देख सकते हैं दोस्तों मैं दुबारा कहा रहा हूँ ये जो application है आप सभी के phone के लिए काफी ज़्यादा important application है तो इस application को आप अपने phone में download करके जरूर से रखेगा हमेसा रखेगा चाहे आप कोई साभी phone use करते हैं तो चलिए अब मैं आपको इस application के बार बता देता हूँ तो दोस्तों इसके लिए आप सभी को अपने phone में इस application को download कर लेना है अब इस application का link मैंने video के description में डाल दिया है तो हाँ से आप से download कर लिजेगा अब download करने के बाद इस application को कैसे use करते हैं क्या सब setting है और साथ ही में इस application को अगर आप कभी delete करना चाहते हैं तो वीडियो को आप पूरा जरूर से देख लिजेगा वीडियो के last में मैंने आप सभी को बताया है कि ये जो application है आपके phone से कैसे delete होगी क्योंकि ये application आपके phone से normal तरीके से delete नहीं होगी इसको delete करने के लिए आप सभी को setting में जाना पड़ेगा तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ इस application को आप कैसे use करेंगे कैसे setting है ताकि जब भी आपका phone चोरी हो जाए तो आपको जिसने भी आपके phone को चोरी किया है उसकी location को और photo को आप अपने phone पे आप अपने email पे देख सकते हैं तो सबसे पहले जैसी application आप अपने phone में open करेंगे तो यहाँ पर आप सभी इस तीर के निशान पर क्लिक करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर accept करने का option आज चुका है इसको मैं accept कर लेता हूँ इसके बाद आप सभी को वापिस से next के पर क्लिक करना है और यहाँ पर यह जो attempt limit है इसको दोस्तों आप सभी को एक set कर देना है अब एक आप सभी को इसलिए set करना है कि मान के चलिए कोई चोर आपके phone को चोरी कर लेता है तो वो आपकी phone में password डालके खोलने की कोईसी जरूर से करेगा और जैसे आपकी phone में गलत password डालेगा तो इसकी photo और location तुरंत ही आपकी email पर send हो जाएगी इसके लिए आप सभी के phone में आपका internet है वो on होना जरूरी है इसी कारण जब भी आप कहीं बाहर जाए तो आप अपने phone में internet को on कर लीजेगा और इस application को भी आप अपने phone में download करके रखिएगा इसके बाद आप सभी को next के पर click करना है फिर यहाँ पर आपको location को on कर देना है ताकि चोड़ चोरी करने के बाद आपके phone को जहां पर भी ले जाएगा उसकी location भी आप अपने email पर देख सके इसके लिए आप सभी को allow कर देना है जैसे allow करेंगे तो यहाँ पर यह जो location है आ और यहाँ पर आपको चाम करना है जिस इमेल को आप सबिर कर्ते हैं हिए जिसका पास वर्ड मैं क्लिक कर देता है ऊप आप सब्सक्राइब करने का वाद आप सभी को काम है हो जाएगा अब इसके बाद आप सभी को next करना है नेक्स्ट करने का वाद यहाँ पर आप सभी को camera और storage की permission को allow कर देना है इन दोनों permission को आपको जरूर से allow कर देना है अब दोस्तों इस application में जितने भी तो बड़ी आसानी से आप उसकी location भी देख सकते हैं और उसकी अब मेरे email पे दोस्तों photo location आ चुकी होगी चलिए अब मैं आपको तो सबसे पहले यहाँ पर मैं अपने फोन को इहाँ पर अनलॉक कर लेता हूँ सही बासवड डाल देता हूँ कि बहुत यहाँ और यहां पर आप देख सकते हैं उसका जो एड्रेस है वो भी लिखा वह आ जाएगा साथ ही में आपर किस फोन से अनलोक हुआ है यहां पर आप सभी आप सब्सक्राइब करके गूगल मैप पर इसकी लाइव लोकेशन को भी चैक कर सकते हैं तो इस लिए कह रहा हूं इस एप अगर आपका फोन खो जाता है तो यह application की मदद से आप अपने फोन को ढूंड सकते हैं तो चलिए आपको बता देता हूं कि किस तरीके से इस application को अगर आप अपने फोन से डिलिट करना चाहेंगे तो किस तरीके से डिलेट कर सकते हैं क्योंकि normal तरीके से यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूं जैसी मैं अंस्टॉल करना चाहूंगा तो यह application हमारे फोन से अंस्टॉल नहीं होगा यहाँ पर आप सभी को अपने फोन की सैटिंग में चले जाने ठीक है जैसे आप डिवाइस लिखेंगे तो यहाँ पर आपको admin ट llega ऐसा को टाइब करेंगे तो सबसे उपर वाला जो आपसन है इसके क्लिक करने के आप सबसे और ञ polsk तो यहाँ पर हमारे फोन से डिलीट कर सकते हैं पर मैं आपको दिखा देता तो यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं जैसी अब मैं इसे अनिस्टॉल करूंगा ना तो यह application अब हमारे phone से delete हो जाएगी है पर आप देख सकते हैं यह application हमारे phone से delete हो चुकी है तो इस तरीके से application को आप अपने phone में use कर सकते हैं और delete करना चाहें तो delete भी कर सकते हैं बाकी मैं तो नहीं कहूंगा delete करने के लिए क्योंकि यह application हमारे phone के लिए काफी जरूरी है तो उमेद करूंगा आप यह जो application है पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो वीडियो को like कर दीजेगा और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों share भी जासे कर दीजेगा थैंक यू